हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अमित कुमार Result Mitra के प्लेटफॉर्म पर आप सभी भाई बहनों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। I hope कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। और यह वीडियो जो कि Profit And Loss यानी लाभ और हानि पर चल रहा है, और लाभ हानि पर हम लोगों ने काफ़ी कॉन्सेप्ट देखा, उसी के क्रम में हम लोग आगे देखेंगे, अगले कॉन्सेप्ट पर हम लोग काम करेंगे, ठीक है। लेकिन कुछ क्वेश्चन जो है इसमें जो है कि मैंने आपके कॉन्सेप्ट ऑलरेडी बताए हुए हैं, कुछ क्वेश्चन वहाँ से भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और ये जैसे ही चैप्टर आपका यानी Profit And Loss कंप्लीट होता है, उसके बाद जो बट्टा आता है यानी डिस्काउंट, डिस्काउंट जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा वैसे ही हम लोग प्रीवियस कम से कम 10 to 15 years में जितने भी UPSC में क्वेश्चन पुटअप किए हुए हैं, पहले UPSC में जिस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं पहले हम उनकी बात करेंगे, उसके बाद फिर अदर स्टेट जो पीसीएस में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस की यहाँ पर दो अलग अलग वीडियो आपको मैं प्रोवाइड कराऊंगा। एक खासकर UPSC के लिए, ठीक है, यानी UPSC लोक सेवा आयोग के लिए, संघ लोक सेवा आयोग के लिए, और एक जो है राज्य लोक सेवा आयोग के लिए यानी UP PCS plus other state PCS exams के लिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला यहाँ पे तो ये रहा आपके सामने। तो पहले इस क्वेश्चन को देखें और इस क्वेश्चन को देख करके आप समझें कि दो पंखों का विक्रय मूल्य कह रहा है समान है, जबकि दोनों के क्रय मूल्य का योग 2300 रुपये है। तो इनमें से एक को अगर 10% लाभ पर अगर बेचा जाए और दूसरे को 20% लाभ पर बेचा जाए तो दूसरे पंखे का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए, दूसरे पंखे का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर एक चीज़ समझिए थोड़ा सा, ठीक है। यहाँ पर आपको एक चीज़ समझना है, कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। तो बड़े ध्यान से देखिए इस कॉन्सेप्ट को। तो अगर आपको, ठीक है, यदि दो वस्तुओं, ठीक है, अगर दो वस्तुएं हैं, ठीक है, दो वस्तुओं के क्रय मूल्य का योग, ठीक है, हम मान लेते हैं क्रय मूल्य का जो योग दिया हुआ है वह ए रुपए दिया हुआ है। कितना? ए रुपए। यदि दो क्रय वस्तुओं के क्रय मूल्य का योग ए रुपए है, एक वस्तु को यक्स प्रतिशत लाभ पर तथा दूसरे वस्तु को वस्तु को Y प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है, तो ठीक है। तो अब इसमें पूछा जा सकता है कि पहले वस्तु का या दूसरे वस्तु का। तो पहले आप यहाँ पे एक चीज़ समझ लीजिए ध्यान से। जब भी अगर इस तरह से रहे कि दो वस्तुओं का क्रय मूल्य, अलग अलग वस्तुओं का क्रय मूल्य नहीं मालूम, यानी कास्ट प्राइस अलग अलग हमको वस्तुओं का नहीं मालूम है, दोनों वस्तुओं का जो हमने मिला करके खरीदा है उनका योग मालूम है कि दोनों वस्तुओं का जो कास्ट प्राइस है वह टोटल ए रुपए है। ठीक है, एक वस्तु को अगर हम x% के प्रॉफिट पर बेचते हैं, दूसरे को y% के प्रॉफिट पर अगर हम बेचते हैं, तो ऐसे कंडीशन में पूछ लेगा कि पहले वाले वस्तु का क्रय मूल्य क्या था या फिर दूसरे वाले वस्तु का क्रय मूल्य क्या था। ठीक है, तो आपको करना क्या है, इनका जो है रेशियो निकाल लेना है। किनका रेशियो निकाल लेना है, किसका, पहले वस्तु का और दूसरे वस्तु का। अब रेशियो कैसे निकालते हैं, तो पहले एक चीज़ आप ध्यान में रखिए। आप ये एक चीज़ जानते हैं कि अगर लाभ हो रहा है, भाई लाभ प्रतिशत है तो लाभ प्रतिशत बराबर आप जानते हैं कि लाभ बटे क्रय मूल्य यानी कास्ट प्राइस और इंटू 100, यही तो करते हो, यही तो फार्मूला होता है। ठीक है, ये फार्मूला आप जानते ही हैं, है ना, कि लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटे कास्ट प्राइस इंटू 100। हम यह भी लिख सकते हैं कि लाभ जो होता है वह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है 1/CP के। ठीक है, अगर हम लाभ परसेंटेज और CP में कंपेयर करें तो हम क्या करेंगे कि अगर लाभ जो प्रतिशत हो रहा है वह CP के क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। या हम कुछ इस तरह से इनको कह सकते हैं कि जो कास्ट प्राइस होगा वह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा 1 बाई जो है प्रॉफिट परसेंटेज। क्या होगा, 1 बाई प्रॉफिट परसेंटेज के इक्वल होगा, प्रोपोर्शनल होगा। बात समझ में आ गई। अच्छा, अब यहाँ पर दो वस्तुएं हैं, यहाँ पर कितनी वस्तुएं हैं, दो वस्तुएं। ठीक है, एक को हम x% के प्रॉफिट पर, यानी हम पहले वस्तु की अगर हम कास्ट प्राइस की अगर हम बात करें तो हम लिखेंगे कि cost price equal to 1/x%। बात समझ में आ रही है। अच्छा, दूसरे वस्तु को हम y% पे तो हम लिखेंगे 1/y% लिखेंगे। ठीक है, अच्छा, जब भी प्रोपोर्शनल का सिंबल हटता है तो आप एक चीज़ जानते हो कि प्रोपोर्शनल का सिंबल हटेगा ना कोई ना कोई यहाँ पे क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। यानी इसके लिए अगर देखा जाए, ठीक है, इसके लिए अगर देखा जाए तो CP equal to क्या हो जाएगा, हम मान लेते हैं कोई ना कोई कांस्टेंट आता है तो कांस्टेंट यहाँ पर क्या आता है, K आता है, और K अपान क्या हो जाएगा, X हो जाएगा। अच्छा, ये पहले के लिए हो गया, या आप ऐसे कर लो, इसको CP1 कर लो ठीक है, ये x हो गया तो k अपान x हो गया। अच्छा, CP2 यानी ये वाला जो दूसरा वाला कास्ट प्राइस है, दूसरी वस्तु, P2 का मतलब दूसरी वस्तु, तो यह हो जाएगा आपका k अपान y percentage, ठीक है, k अपान क्या हो जाएगा, y percentage, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है। अब अगर मैं इनका रेशियो निकालूं कि इनका रेशियो, यानी इसको इक्वेशन नंबर सेकंड कर लूँ, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट कर लूँ, फिर से ध्यान से समझिए भाई, लाभ प्रोपोर्शनल क्या होता है या CP cost price proportional 1/P percentage, ये हमने फार्मूले से हमने देख लिया, ठीक है ना। अब अगर यहाँ दो वस्तुएं हैं तो एक वस्तु को हमने 1 कर लिया, एक वस्तु को 2, ठीक है। तो CP1 में पहले में कितनी वस्तु का प्रॉफिट हो रहा है, x% का, तो 1/x%, दूसरे में 1/y% हो जाएगा। इक्वल का सिंबल यानी प्रोपोर्शनल का सिंबल हटाएंगे, कोई ना कोई कांस्टेंट आएगा, तो यहाँ पे दोनों जगह पे कांस्टेंट क्या आ गया, के आ गया, ठीक है। अब अगर हम डिवाइड कर लें, यानी CP1 अपान, ठीक है, अपान का मतलब रेशियो होता है ना, इतना तो आप समझते ही हैं कि CP1 upon CP2 equal to क्या आ जाएगा कि जब हम इसको अपान में करेंगे, इतना अपान इतना, यानी ये हो जाएगा आपका KX upon Y, K upon Y, क्या हो जाएगा, K अपान Y, ठीक है। के से के क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, के से के कैंसिल हो जाएगा, y जाएगा ऊपर, x आएगा नीचे, यानी कुल मिला के क्या आ जाएगा, y ratio x हो जाएगा। क्या हो जाएगा, y ratio x हो जाएगा। बात समझ में आई? ये मैंने बस एक आपको तरीका बताया कैसे क्या करना है, ठीक है, लगाना ऐसे नहीं है। ये मैंने आपको बताया कि अभी पूछोगे आप ये कहाँ से निकल करके आया है, ठीक है। अब देखो फार्मूला क्या बनता है, ध्यान से देखिएगा। तो ठीक है, अब यहाँ पर दो कंडीशन, तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, इन दोनों के कास्ट प्राइस का रेशियो निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे, रेशियो निकाल लेंगे, ठीक है। कास्ट प्राइस का क्या निकाल लेंगे, रेशियो, यानी CP1, 1 का मतलब पहली वस्तु का कास्ट प्राइस, रेशियो CP2 यानी दूसरी वस्तु का cost price is equal to, पहले में कितने प्रतिशत का लाभ हो रहा है, तो x% का लाभ हो रहा है। x% का लाभ का मतलब कि 100 प्लस x कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर ध्यान में रखना है, पहले वाले में हमने यहाँ पर क्या आया था, तो जब मैंने इरेज किया था तो पहले वाले में यहाँ पर क्या आया था, पहले वाले पे y रहता फिर x रहता। अभी हमने देखा था ना कि CP1 ratio तो y ratio x, तो यानी पहले वाले में दूसरे का लाभ लिखना है, ठीक है। पहले वाले में किसका लाभ लिखना है, दूसरी वस्तु का, यानी 100 प्लस y, ठीक है, रेशियो 100 प्लस x।
ठीक है, जब भी पहले वस्तु का दूसरे वस्तु के सापेक्ष अगर आप रेशियो निकालोगे तो CP1 यानी पहले वस्तु में हम दूसरे वस्तु का कास्ट, दूसरे वस्तु का पर जो भी प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, लॉस होगा तो माइनस लग जाएगा, प्रॉफिट होगा तो प्लस हो जाएगा, इतना तो आप समझते ही हो। यहाँ पे भी अगर प्रॉफिट या लॉस होगा तो उस हिसाब से चिन्ह रखा जाएगा, ठीक है ना। तो पहली वस्तु है, ठीक है, पहली वस्तु है तो दूसरे का परसेंटेज, ठीक है, और दूसरी वस्तु है तो पहले का परसेंटेज, यही रेशियो होता है। इसी फार्मूले से हम इसको निकालते हैं। अब यहाँ पर जो भी रेशियो आ जाएगा, ठीक है, तो फाइनली हम अब पहले वस्तु का कास्ट प्राइस पूछ रहा है या दूसरे वस्तु का कास्ट प्राइस पूछ रहा है, उस हिसाब से हम इसको निकाल लेंगे। निकालेंगे कैसे? पहला कंडीशन, जब हमको रेशियो मालूम हो जाएगा कि इतना रेशियो ये है, मान लेते हैं सपोज that कि यहाँ पर जो रेशियो आ जाता है, एक रेशियो हम मान लेते हैं कि यहाँ पे हमारा जो रेशियो आ गया, ठीक है, इसकी वैल्यू हम सपोज that मान लेते हैं, यहाँ पे एक्स वाई तो हमने लिखा, मान लो कि यहाँ पे K1 आ गया और इसकी वैल्यू क्या आ गई, K2 आ गई, ठीक है, ठीक है, ये रेशियो आ गया, ये इसकी वैल्यू, ठीक है, अगर कुछ कटेगा तो वहाँ पे हम काट लेंगे, यानी K1 ratio K2 आ गया। अब पूछा जाएगा आपसे कि पहली वस्तु का, यानी पहली वस्तु का जो कास्ट प्राइस होगा, यानी CP1 की जो वस्तु होगी, तो पहली वस्तु का जो कास्ट प्राइस होगा तो क्या हो जाएगा, तो ये जो रेशियो दिया है K1 और K2, तो पहली वस्तु के लिए हम यहाँ पर क्या पुट करेंगे, K1 put करेंगे। क्या पुट करेंगे, K1। तो K1 अपान इन दोनों को जोड़ लेंगे, यानी K1 plus K2 और इनटू सम, सम यानी किसका, जो कास्ट प्राइस है, कास्ट प्राइस का सम दिया है ऑलरेडी, कितना दिया है, A। तो दो वस्तुओं का जो क्रय मूल्य का योग है कितना है, A है, यानी इसके प्लेस पे हम क्या लिखेंगे, A लिखेंगे। बात समझ में आ गई, ठीक है। दूसरी वस्तु का जो कास्ट प्राइस होगा, दूसरी वस्तु का जो कास्ट प्राइस होगा, ठीक है, वह हो जाएगा भाई, दूसरी वस्तु यहाँ पे हम K2 रखेंगे, K2 upon K1 plus K2 into sum, sum मतलब यानी वही A, यानी सम कितना दिया है, A दिया है, तो उसके प्लेस पर हम A रख देंगे, सॉल्व कर लेंगे, जो आएगा वही उस वस्तु का मूल्य हो जाएगा, ठीक है। अगर सेलिंग प्राइस अगर इसमें पूछा होता तो सेलिंग प्राइस तो अब आप निकाल ही सकते हो कि एक कोई अगर x% के लाभ पर बेचा जाता है, ठीक है। क्लियर है यहाँ पे, कोई किसी को दिक्कत, ठीक है, बस आपको केवल ये फार्मूला ध्यान में रखना है, ठीक है। CP1 CP2 हम रेशियो निकालेंगे, क्या निकालेंगे, रेशियो निकालेंगे। और रेशियो कैसे निकालेंगे, तो पहले वाले का क्रय मूल्य का, पहले वस्तु का जो क्रय मूल्य होगा उसमें हम दूसरी वस्तु वाले का क्या रखेंगे, परसेंटेज रखेंगे, और दूसरे वाले में पहले वस्तु का परसेंटेज रखेंगे। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो प्लस का सिंबल और लॉस हो रहा है तो माइनस का सिंबल। इतनी तो बात आप समझ चुके हो, पहले भी आप बहुत इस तरह के लगा चुके हो, है ना। चले अब इसी पर बेस्ड जो है क्वेश्चन जो है कुछ इस तरह से है, ये आपके सामने। तो पूछा क्या है, कह रहा है कि दो पंखों का विक्रय मूल्य समान है, दो पंखों का विक्रय मूल्य समान है जबकि दोनों पंखों के क्रय मूल्य का योग, तो दोनों पंखों के क्रय मूल्य का योग कितना है, 2300 रुपए। कितना है, 2300 रुपए है। इनमें से एक को 10% के लाभ पर तथा दूसरे को 20% के लाभ पर बेचा गया। दूसरे पंखे का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो दूसरे पंखे का हमको क्या निकालना है, क्रय मूल्य निकालना है। तो हमने आपको क्या तरीका बताया, तो हमने आपको बताया कि CP1 ratio CP2 is equal to आपको क्या करना है, तो पहली वस्तु है तो दूसरे वस्तु का रखना है। ये दूसरे वाले वस्तु में कितना दिया है, 20% का क्या दिया है, लाभ दिया है, तो 100 लाभ दिया है तो प्लस लगाओगे, 100 प्लस 20 हो जाएगा रेशियो। ठीक है, दूसरे वस्तु, अब CP2 मतलब दूसरी वस्तु है तो पहले वस्तु का, एक वस्तु का जो कि 10% लाभ पर, ये भी लाभ है, तो ये हो जाएगा 100 प्लस 10। अगर हानि होता तो माइनस सिंबल लग जाता। क्लियर है। अब इसको थोड़ा आप सॉल्व कर लो तो ये हो जाएगा 120 रेशियो 110। ठीक है, यहाँ पे 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा। रेशियो का मतलब बटे अपॉन, यानी कुल मिला के कितना आ गया, 12 रेशियो 11 ये आ गया। तो 12 रेशियो 11 ये हमारा यहाँ पर ये आ गया। ठीक है, चलें अब पूछा क्या था, तो पूछा था आपसे पहले दूसरे पंखे का क्रय मूल्य, तो दूसरे पंखे का क्रय मूल्य पूछा है, दूसरे यानी दूसरी वस्तु का मूल्य, दूसरे पंखे का क्रय मूल्य। तो दूसरे पंखे का अगर हम क्रय मूल्य निकालेंगे तो हमने फार्मूला बताया है कि दूसरे पंखे का पूछ रहा है तो दूसरा वाला हम रखेंगे। ठीक है, 11 यानी 11 बटे दोनों को जोड़ देंगे यानी 12 प्लस 11, दोनों रेशियो के यहाँ पर ऐड कर लेंगे और इनटू योग, योग कितना दिया हुआ है क्रय मूल्य का, तो क्रय मूल्य का योग दिया है 2300 रुपये यानी 2300 रुपये। ठीक है, 2300 रुपये। चलो अब इसको हल कर लो तो ये हो जाएगा आपका 11 अपॉन 12 और 11, ये हो जाएगा आपका 2 और 1 3 2, ठीक है, और मल्टीप्लाई बाई 2300। ठीक है, 23 से काटोगे तो ये कितना आ जाएगा 100, 11 से मल्टीप्लाई करोगे यानी कुल मिला के कितना आ गया 1100 रुपये। ठीक है, कितना मूल्य आ गया 11, यानी पहले वाले वस्तु का जो कास्ट प्राइस है पहले वाले पंखे का वह कितना है 1100 रुपये। इस तरह से हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा आंसर 1100 यानी सी वाला हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बात आपको समझ में आ गई।
क्लियर है किसी भाई को समस्या यहाँ पर? ठीक है, तो जब भी अगर इस तरह से अगर प्रश्न आए तो आपको पहले रेशियो निकाल लेना है, फिर आराम से इसको आप सॉल्व कर लेंगे। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये क्वेश्चन को अच्छे तरह से समझ लीजिए। ठीक है, चले अगला प्रश्न चलते हैं, इसी पे बेस्ड है। अगला प्रश्न देखें, ध्यानपूर्वक इसको करने की कोशिश करें। ठीक है, तो कह रहा है कि एक किसान ने अपने दो गायों को समान दर से बेचा है, ठीक है, जबकि दोनों गायों के क्रय मूल्य का योग 16,800 है। तो योग दिया है, योग दिया है किसका, दोनों गायों का जो क्रय मूल्य का योग है। ठीक है, तो योग कितना दिया हुआ है, 16,800 रुपये, 16,800 रुपये दिया हुआ है। एक गाय को 25% के लाभ पर तथा दूसरे गाय को 15% की हानि पर बेचा जाता है। ठीक है, तो अब आपको क्या निकालना है, रेशियो निकालना है। तो CP1 ratio CP2, जब पहली वस्तु का कास्ट प्राइस, CP का मतलब कास्ट प्राइस है यानी क्रय मूल्य, यानी पहले वस्तु का जो कास्ट प्राइस है तो हम उसमें किसका परसेंटेज लिखेंगे, दूसरी वस्तु का। और दूसरी वस्तु का तो दूसरे गाय को 15% की हानि पर बेचा है, हानि पर बेचा है तो हम क्या लगाएंगे, माइनस। अगर लाभ पर बेचता तो क्या लगाते, प्लस लगाते। इतना तो अब समझ जान ही गए हो आप लोग, है ना। और दूसरे वाले वस्तु का जो कास्ट प्राइस है उसमें हम पहली वाले वस्तु का प्रॉफिट, यहाँ पे प्रॉफिट दिया है तो हम लिखेंगे 100 प्लस 25। अब इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे तो 100 में से ये 85 निकालेंगे तो ये आ जाएगा, सॉरी 100 में से 15 निकालेंगे तो 85 रेशियो यहाँ ये हो जाएगा आपका 125। 5 से डिवाइड कर लो, 5 से दोनों कट जाएंगे ना, ये 25 बटे 125 ऐसे समझो, ये 25 बटे कितना है 85 बटे कितना है 125। अब ये काटोगे तो ये हो जाएगा 5 1 का 5, 5 सते 35, और ये हो जाएगा 5 दूनी 10, 5 पचे 25, यानी कुल मिला के कितना आ गया यहाँ पे हो गया आपका 17 रेशियो 25, क्योंकि अब ये नहीं कटेगा तो ये रेशियो आ गया। अब पूछा क्या है, बस अब आप देख लो क्या पूछा है। तो हानि पर बेचा गया तो पहले गाय का क्रय मूल्य, पहले गाय का क्रय मूल्य जो है पूछा जा रहा है। ठीक है, पहले गाय का क्रय मूल्य, ठीक है, तो पहले गाय का क्रय मूल्य पूछा जा रहा है, तो पहले गाय का मतलब CP1 की कास्ट पूछा जा रहा है, तो CP1 equal to, तो पहले गाय का मतलब पहला वाला लेंगे, ठीक है, दूसरा का कहता है तो दूसरा वाला लेते, क्लियर है, ठीक है। तो आप क्या रखोगे ऊपर 17 अपान दोनों को जोड़ देना है, 17 प्लस 25 मल्टीप्लाई बाई योग, योग कितना है 16,800, कितना है 16,800। किसी भाई बहन को कोई समस्या इसमें? तो 17 बटे ये हो जाएगा आपका 7 5 12, 2 1 3 और 1 4 42 और इंटू 168, 2 0 42 चौका 168, 42 चौका 168, 2 0 है, 2 0 आप कर लो, ठीक है। अब 4 का 17 चौका कितना हो जाएगा 68, यानी जो पहली गाय का जो कास्ट प्राइस है वह कितना है 6,800 रुपये। तो 6,800 रुपये यानी हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, ए वाला हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आप सभी लोग ये बात आपको समझ में आ गई, किसी भाई बहन को समस्या इसमें, ठीक है। तो जब भी अगर इस तरह का प्रश्न आए तो आपको इसी शॉर्ट वेब में करना है, क्लियर है। चले अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। तो ये रहा आपके सामने अगला प्रश्न। पहले प्रश्न देख लेते हैं। एक घड़ी को 820 रुपए में बेचने पर एक दुकानदार को उतना ही लाभ होता है जितना उसे 650 रुपए में बेचने पर हानि होती है, तो घड़ी का क्रय मूल्य बताइए, ठीक है। अब यहाँ पर पहले हम इसको कॉन्सेप्ट समझ लें, कॉन्सेप्ट हमारा क्या कहता है। तो अब अगला जो है कॉन्सेप्ट आपको इसमें समझना है। एक वस्तु को ए रुपए में बेचने पर उतना ही लाभ होता है जितना कि बी रुपए में बेचने से हानि होता है।
हानि होता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य यानी कास्ट प्राइस, तो वस्तु का जो क्रय मूल्य होगा, कास्ट प्राइस होगा, वह क्या होगा। ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में ध्यान में रखेंगे आपको करना क्या है कि अगर ए रुपए में हम बेच रहे हैं तो उतना ही लाभ हो रहा है जितने कि अगर हम बी रुपए में बेचे तो उतने ही रुपए की क्या हो रही है, हानि हो रही है। ठीक है, उतनी ही जो है हानि होती है। तो ऐसे कंडीशन में जब भी अगर आपसे पूछा जाए कि उस वस्तु का कास्ट प्राइस निकालिए तो दोनों को आपको क्या करना है, जोड़ देना है। यानी हम क्या करेंगे, ए प्लस बी और 2 से क्या करेंगे, भाग दे देंगे, जितना आएगा वही उसका कास्ट प्राइस हो जाएगा, वही उसका क्या हो जाएगा, कास्ट प्राइस हो जाएगा। क्लियर है, इसमें किसी भाई बहन को कोई समस्या? तो आइए देखते हैं। सेम ऐसे है, कह रहा है कि एक घड़ी को 820 रुपए में बेचने पर एक दुकानदार को उतना ही लाभ होता है जितना उसे 650 रुपए में बेचने पर हानि होती है। तो वस्तु का क्रय मूल्य बताइए। तो वस्तु का क्रय मूल्य सीधा क्या करेंगे, 820 को और 650 को जोड़ देंगे, तो 820 प्लस 650 और 2 से क्या करेंगे, भाग दे देंगे, तो ये हो जाएगा 5 2 7 यानी 70 और 8 6 14 यानी 1470 बटे 2, 2 से तो 2 7 14, 2 3 6, 2 5 10, यानी कुल उसका कास्ट प्राइस कितना है, तो 735 रुपये, यानी हमारा कौन सा आंसर हो जाएगा, डी वाला हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो किसी भाई बहन को इसमें कोई प्रश्न में समस्या, इसमें कोई समस्या आपको नहीं आनी चाहिए। ठीक है, बहुत ही सरल प्रश्न है यह। ठीक है, तो इसको आप अच्छे से देख लें। चले अगला प्रश्न चलते हैं। तो अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, पहले देख लेते हैं फिर इसको समझने का प्रयास करते हैं। कह रहा कि किसी वस्तु को 840 रुपए में बेचने से प्राप्त लाभ उस वस्तु को 600 रुपए में बेचने पर हुई हानि की दुगनी है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या है। तो यहाँ पे पहले दो कॉन्सेप्ट आप समझिएगा। ठीक है, दो कॉन्सेप्ट समझिएगा। पहला, यदि किसी वस्तु को यक्स रुपए में बेचने से प्राप्त लाभ प्रतिशत, ठीक है, लाभ प्रतिशत लाभ प्रतिशत y रुपए में बेचने से प्राप्त हानि का, ठीक है, प्राप्त हानि का, ठीक है, कह रहा कि यदि किसी वस्तु को यक्स रुपए में बेचने से प्राप्त लाभ प्रतिशत वाई रुपए में बेचने से प्राप्त हानि का n गुना हो, ठीक है, कितना हो प्राप्त हानि प्रतिशत का, ठीक है, यहाँ पे हानि प्रतिशत, तो हानि प्रतिशत का कितना हो, n गुना हो, n गुना हो, गुना हो, तो वस्तु का क्रय मूल्य होगा, तो वस्तु का क्रय मूल्य हो जाएगा। तो यहाँ पे वस्तु का जो कास्ट प्राइस हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो वस्तु का जो सीपी होगा, जो कास्ट प्राइस होगा, वह हो जाएगा x minus, ठीक है, यहाँ पे अगर दूसरी वस्तु को, मतलब उसी वस्तु को अगर y रुपए में हम बेचते हैं, ठीक है, y रुपए में बेचने से, ठीक है, यहाँ पे बेचने हैं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या करेंगे कि x plus n into y upon n plus 1, ठीक है, क्या हो जाएगा कि cost price equal to x plus n y upon n plus 1। अगर हम x रुपए में बेच रहे हैं तो जो भी लाभ प्रतिशत होगा, x रुपए में बेच रहे हैं तो जो भी लाभ प्रतिशत होगा, वह कह रहा है कि y रुपए में बेचने से प्राप्त हानि प्रतिशत का कितना गुना है, n गुना है, ठीक है, कितना गुना है, n गुना है। कि अगर हम y रुपए में बेच रहे हैं तो प्राप्त हानि का n गुना है, हानि का कितना है, n गुना है। कौन n गुना है, जो लाभ पर बेचा गया है, ठीक है, उसका कितना है, n गुना है। यानी कुल मिलाकर अगर ये कहा जाए तो कह रहा है कि जो लाभ प्रतिशत होगा, ठीक है, लाभ प्रतिशत, और इधर आप लिख लीजिएगा हानि प्रतिशत, तो जो लाभ प्रतिशत है वो हानि प्रतिशत का कितना गुना है, n गुना है। n गुना है का मतलब कि दोनों को अगर हमको बराबर करना है तो इसमें हम n से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। और लाभ प्रतिशत और हानि प्रतिशत इसमें हम लगाएंगे फार्मूला, बस यही आपका फार्मूला आ जाएगा, ठीक है। तो फार्मूला आपको ध्यान में रखना है। तो जब भी अगर इस तरह से प्रश्न आए तो यक्स क्या है, जो वस्तु को बेचने पर लाभ होता है, वाई क्या है, जिस वस्तु को हम बेच रहे हैं उतने पर क्या हो रहा है, हानि हो रहा है, कि कितने का n गुना हानि हो रहा है, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, x plus n y upon n plus 1। दूसरा कॉन्सेप्ट याद रखना है, दूसरा कॉन्सेप्ट याद रखना है।
यदि एक वस्तु को x रुपए में बेचने से प्राप्त लाभ प्रतिशत y रुपए में, उसी वस्तु को अगर हम y रुपए में बेचते हैं, y रुपए में बेचने से प्राप्त, ठीक है, y रुपए में बेचने से प्राप्त लाभ का, ठीक है, लाभ y रुपए में बेचने से प्राप्त लाभ प्रतिशत, ठीक है, तो यहाँ पे लाभ प्रतिशत का n गुना हो, n गुना हो, ठीक है, तो उसमें हानि था, ठीक है, इसमें n गुना क्या हो, लाभ होता है। अगर हम किसी वस्तु को बेच रहे हैं उसमें हमको कुछ प्रतिशत का लाभ हो रहा है, हम बाद में हम कह रहे हैं कि उसी वस्तु को अगर हम इतने में बेचें तो जो लाभ प्रतिशत होगा उसका पहले वाले का n गुना होगा, यानी पहले वाले का जो भी लाभ प्रतिशत होता है उससे n गुना परसेंटेज क्या होता है, बढ़ जाता है। ठीक है, n गुना हो तो वस्तु का क्रय मूल्य होगा, तो अब यहाँ पे फार्मूला क्या बन जाएगा, तो ध्यान रखें, तो cost price is equal to हो जाएगा n into x plus minus y upon n minus y। ठीक है, देखें अब उसमें क्या था, उसमें देखो जब हानि होता है तो यहाँ पे दोनों जगह प्लस होता है, क्योंकि एक लाभ हो रहा है एक हानि, जब एक लाभ और एक हानि हो तो जोड़ते हैं। अब यहाँ पे दोनों कंडीशन में क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है, पहले भी लाभ हो रहा था, बाद में कह रहा है इतने में बेच लेंगे तब भी लाभ ही हो रहा है, अब n गुना हो रहा है, तो जब लाभ होता है तो हम दोनों तरफ लाभ होता है तो हम माइनस लगा देते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पे n x minus Y होता है और यहाँ पे n minus Y होता है। क्लियर है किसी को भाई बहन को कोई समस्या इसमें? तो ये फार्मूला आप देख लो ध्यानपूर्वक, इसको आप जो है अपनी कॉपी में इसको नोट कर लो। ठीक है, एक ये वाला, ठीक है, दोनों इंपॉर्टेंट है, इसमें एक में लाभ और एक में हानि का n गुना है, और इसमें एक लाभ का दूसरे का कह रहा है कि n गुना है लाभ का ही। ठीक है, चले अब इसी पर जो है अगला आपका यह प्रश्न है, इस प्रश्न को हम देखते हैं। किसी वस्तु को 840 रुपए में बेचने से प्राप्त लाभ उस वस्तु को 600 रुपए में बेचने पर प्राप्त हुई हानि की कितनी है, दुगुनी है। हानि प्रतिशत की कितनी है, दुगुनी है। तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? तो उस वस्तु का क्रय मूल्य आपसे पूछा जा रहा है कि क्रय मूल्य यानी कास्ट प्राइस बताइए। तो कास्ट प्राइस ये यानी ये क्या हो जाएगा आपका, यक्स हो जाएगा। फिर जो दोबारा बेचा जा रहा है ये क्या हो जाएगा आपका, वाई हो जाएगा, ठीक है। और दुगुनी कह रहा तो यानी ये है आपका n का मान। फार्मूला क्या है, तो x minus x plus n y upon n plus 1, ठीक है। ठीक है, तो x की वैल्यू कितनी है, तो 840 यानी 840 प्लस n की वैल्यू तो दो गुनी है, मतलब 2 इंटू मल्टीप्लाई बाय y, y मतलब 600 रुपये और अपान में 2 प्लस 1, n मतलब दो गुनी, दो गुनी मतलब 2 प्लस 1, तो ये हो जाएगा आपका 6 दूनी 1200, 12 और 8 20, यानी 2000 आ जाएगा 40, ठीक है। और ये हो जाएगा आपका 3, तो 3 6 18, 3 8 24 और 1 0, यानी कितना आ जाएगा 600। तो यहाँ पे आ गया आपका 680 रुपये, यानी उस वस्तु का कास्ट प्राइस कितना था, तो 680 रुपये, यानी डी वाला हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो सभी भाई बहन को समझ में आ गया यहाँ पर, ठीक है, कोई समस्या इसमें, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को आप ध्यान में रखिएगा, अच्छा प्रश्न है। चले अगला चलते हैं, अगला देखते हैं क्या कॉन्सेप्ट है। एक व्यक्ति अपने सामान को 5% लाभ पर बेचता है तथा 20% कम वजन का प्रयोग करता है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत कितना होगा, ठीक है। तो 20% कम वजन का प्रयोग करता है, ठीक है, कम वजन का प्रयोग करता है, ठीक है। अब अगर एक चीज़ बताओ भाई, अगर वह 20% कम यूज करेगा तो जैसे आप 1 किलोग्राम का जो बाट होता है, ठीक है, 1 किलोग्राम का, और 1 किलोग्राम में कितना होता है, तो आप कहोगे 1000 ग्राम होता है, ठीक है, 1000, सॉरी यहाँ रुपया नहीं, ठीक है, 1000 क्या हो जाएगा, 1000 ग्राम हो जाएगा। अब ये कह रहा है कि 20% वह क्या करता है, कम तौलता है, 20% कम वजन का प्रयोग करता है। अब 20% अगर कम वजन का प्रयोग करेगा तो राइट वजन तो 1 किलोग्राम में 1000 होता है। अब अगर इसका हम 20% अगर हम कम कर दें तो 20% कम करेंगे तो कितना हो जाएगा, सभी कमेंट करें, बताओ कितना हो जाएगा। इसका 20% अगर हम कम करेंगे तो क्या लिखेंगे, 80/100। कितना लिखेंगे, 80 बटे 20% कम का मतलब 100 में हम 20 क्या करेंगे, 100 में 20 घटा देंगे तो 80, 2 0 से 2 0 ये कैंसिल हो गया, कितना हो गया 800 ग्राम। यानी वो कितने ग्राम का बाट यूज कर रहा है, 800 ग्राम का बाट यूज कर रहा है। तो उसका कुल लाभ प्रतिशत बताइए, ठीक है। और 5% वह क्या करता है, 5% लाभ पर ही बेचता है, ठीक है, तो यहाँ पे हम लाभ प्रतिशत पहले निकाल लेंगे। किसका लाभ प्रतिशत? यह लाभ प्रतिशत निकालेंगे जो बेईमानी करता है, यानी 1000 बाट के स्थान पर 1000 ग्राम के स्थान पर वो 800 ग्राम प्रयोग करता है, तो लाभ प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो लाभ प्रतिशत कितना हो जाएगा। ठीक है, तो लाभ प्रतिशत मैंने आपको पिछली बार जो है फार्मूला आपको बताया ही था कि लाभ प्रतिशत जब बेईमानी अगर कोई करता है तो हम किस तरह से हम उसको निकालते हैं। ठीक है, तो ऊपर हम क्या रखेंगे, ऊपर यानी जिस बाट का वह प्रयोग करता है उसका अंतर, ठीक है, और अपान में जो गलत बाप का, गलत जो है बाट का प्रयोग करता है, ठीक है, गलत माप, और प्रतिशत निकालने के लिए 100 से गुणा करते हैं। तो ठीक है, पुराना फार्मूला है। अंतर कितना है, अंतर 1000 और 800 ग्राम में कितने के अंतर है, तो आप कहोगे 200 ग्राम का अंतर है, बटे गलत बाट कितना है 800 ग्राम है, तो 800 लिखोगे। प्रतिशत निकालने के लिए 100 से गुणा, तो 200 चौका 800, 4 से इसको काटोगे तो ये कितना हो जाएगा, 25% हो जाएगा। यानी उसे कितना प्रतिशत लाभ होता है, 25% लाभ होता है। ये 25% लाभ क्या होता है, जब वह गलत बाट का प्रयोग करता है। लेकिन 25% तो ये लाभ कमाया, जो गलत बाट का प्रयोग किया उसका प्लस 5% बेचता, 5% लाभ पर भी बेचता है, यानी दो प्रॉफिट हो रहा है। एक तो जो बेचता है वो 5% एक्स्ट्रा करके बेचता है और दूसरा 200 ग्राम कम तौलता है, तो दो तरह से उसको लाभ रहा है। तो कुल लाभ कितना हो जाएगा, कुल लाभ, कुल उसका लाभ प्रतिशत हो जाएगा, कुल लाभ प्रतिशत हो जाएगा उसका, तो 5 प्लस, जब दो लाभ प्रतिशत होते हैं तो कैसे हम करते हैं, ये आप ऑलरेडी कर चुके हो, 2 5 प्लस 25 और प्लस क्या लिखोगे कि 25 इंटू 5 बटे 100। आपको याद है कि अगर दो प्रॉफिट परसेंटेज हो, एक P1% हो और एक P2% हो, तो कुल प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है, तो P1 plus P2 plus P1 into P2 upon 100। ठीक है, पुराना वाला कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो यहाँ दो लाभ प्रतिशत था, एक तो जो बेचता है और एक जो है बेईमानी करके जो बाट प्रयोग करता है। तो बेईमानी वाले में कितना परसेंट है, 25%, और जो बेचता है वो 5% प्रॉफिट पर बेचता है। तो 5 प्लस 25 और प्लस 25 इंटू 5 बटे 100, तो ये 25 5 30 हो जाएगा और ये 25 पंचे कितना हो जाएगा, 125। ठीक है, 125, यानी ये कुल मिला के आ गया, मैं इधर लिख दे रहा हूँ, तो ये हो गया 25 और 5 30 प्लस ये हो जाएगा 125 बटे 100, 100 में दो जीरो है तो दो अंक पे दशमलव, यानी ये हो जाएगा 30 प्लस 1.25 और 30 और 1 कितना हो जाएगा, 31.25% का क्या होगा, लाभ होगा।
ठीक है, 31.25% का क्या होगा, उसको प्रॉफिट होगा। यानी हमारा विकल्प कौन सा सही हो जाएगा, ए वाला विकल्प हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर किसी भाई बहन को कोई समस्या, ठीक है, इसको अच्छे से देख लीजिए, ध्यान में रखिए इसको। ठीक है, तो इस तरह से हमारा ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें। अच्छा, इसका अगर शॉर्ट फॉर्म भी अगर आप देखना चाहते हो, ठीक है, तो इसको मैं शॉर्ट फॉर्म भी करके जो है बता सकता हूँ। ये मैंने आपको प्रोसेस बताया, प्रोसेस में आप समझ गए भाई, वो जो बाट यूज करता है वो 20% कम वजन तौलता है, तो यानी 1000 ग्राम का बाट होता है, अगर 20% कम तौलेगा मतलब 800 ग्राम वो तौलेगा। तो अगर वह 800 ग्राम तौलता है तो लाभ प्रतिशत कितना होगा जो बाट का, गलत बाट का प्रयोग करता है। तो आप जानते हो फार्मूला कि अंतर बटे गलत माप इंटू 100, ये हमने फार्मूला लगा। तो 25% का जो गलत बाट का यूज करता है उसमें केवल 25% का लाभ होता है। ठीक है, अच्छा, 5% वो जब बेचता है तो 5% बढ़ाकर भी बेचता है, तो दो लाभ हो रहा है, एक तो बेचने पर जो 5% बढ़ाकर बेचता है और एक गलत बाट का जो प्रयोग करता है तो उससे 25% का लाभ प्राप्त होता है। तो कुल लाभ प्रतिशत क्या हो जाएगा, 5 प्लस 25 और प्लस 25 इंटू 5 अपॉन 100। इस क्वेश्चन को हम इस तरह से इसको सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, किसी भाई बहन को इसमें कोई समस्या, ठीक है, बातें आपको समझ में आ गई। ठीक है, तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। चले अब अगला प्रश्न चलते हैं। चले, अच्छा प्रश्न है, इस प्रश्न को देखें पहले आप एक बार अपने से करने की कोशिश करें। ठीक है, कह रहा है कि एक आदमी 40 रुपए में 3 के दर से कुछ संतरे खरीदता है और उतनी ही मात्रा में कुछ संतरे 60 रुपए में 5 की दर से खरीदता है। ठीक है, तो दो बार खरीदता है, एक तो 60 रुपए में 5 की दर से और एक 40 रुपए में 3 की दर से दो बार खरीदता है। यदि वह सभी संतरे को 50 रुपए में 3 की दर से बेचता है तो उसे कुल कितना लाभ या हानि प्रतिशत होगा। ठीक है, चलिए फटाफट इसका आंसर करिए, बहुत अच्छा प्रश्न है ये। ठीक है, फटाफट इसका आंसर करने की कोशिश करिए। ठीक है, सभी लोग फटाफट इसका आंसर करें। तो एक बार आप ट्राई करें, फिर इसको मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो एक आदमी पहले दो तरह के संतरे खरीदता है, एक तो 40 रुपए में 3 की दर से और एक जो है 60 रुपए में 5 की दर से खरीदता है। ठीक है, यदि वह सभी संतरे 50 रुपए में 3 की दर से अगर बेचेगा तो उसे कुल कितना लाभ या हानि प्रतिशत होगा। ठीक है, तो ये पूछा जा रहा है। ठीक है, तो सभी भाई बहन इसको करने का ट्राई करें। तो चलिए ठीक है, करते हैं इसको। अब ध्यान से देखिए, 40 रुपए में 3 की दर से खरीदता है कुछ संतरे। तो हम मान लेते हैं कि संतरों की जो संख्या है, ठीक है, संतरों की जो मात्रा है या संख्या है, ठीक है, तो संतरों की जो संख्या है हम मान लेते हैं x संतरे हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये जो x संतरे खरीदता है, ठीक है, तो एक संतरे का मूल्य कितना होगा? तो 40 रुपए में 3 की दर से खरीदता है, कितने? 40 रुपए में, अगर मैं कहूँ ठीक है, यानी 3 संतरे, यानी 3 संतरे वह कितने में खरीदता है? 40 रुपए में, ठीक है। तो एक संतरा कितने में खरीदेगा? तो आप कहोगे कि एक संतरा वह खरीदेगा 40/3 रुपए में खरीदेगा। क्लियर है? यानी एक संतरा वह कितने में खरीदेगा? 40/3 रुपए में। तो हम संतरा खरीदे कितने हैं? यक्स संतरे खरीदे हैं। तो एक्स संतरे का जो कास्ट प्राइस हो जाएगा, एक्स संतरे का टोटल जो कास्ट प्राइस आ जाएगा, ये तो खरीद रहा है तो कास्ट प्राइस ही तो होगा, यानी हो जाएगा आपका 40x/3। सभी को बात समझ में आ रही है भाई? एक संतरे का मूल्य इतना है तो यक्स संतरे का मूल्य हम तो यक्स से हम इसमें क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई गुणा कर देंगे। इतनी बात समझ में आ रही है? यानी ये हो गया आपके जो पहला वाला संतरा, जो पहली कैटेगरी का संतरा उसने खरीदा। फिर क्या कह रहा है? फिर कह रहा फिर उतना ही मात्रा, उतना ही मात्रा मतलब एक्स ही संतरा, यानी फिर से एक्स संतरा खरीदता है उतना ही मात्रा, ठीक है। लेकिन अब इस बार रेट जो होता है उसका अब डिफरेंट रहता है, 60 रुपए में 5, ठीक है, यानी वो 5 संतरे खरीदता है अलग से, 5 संतरे फिर खरीदता है कितने रुपए में? 60 रुपए में। तो मैं कहूँ कि एक संतरा कितने में खरीदेगा, तो आप कहोगे 5 से भाग दे दो, तो एक संतरे का जो कास्ट प्राइस आ जाएगा वह कास्ट प्राइस आ जाएगा 60/5 हो जाएगा, ठीक है। 5 से इसको आप काट सकते हो तो ये आ जाएगा 12, कितना आ जाएगा? 12, ठीक है। अच्छा, तो संतरा खरीदता कितना है? उतना ही मात्रा, यानी जितना पहले खरीदा था, यानी यक्स संतरा खरीदा था, तो यक्स संतरे का जो कास्ट प्राइस हो जाएगा वह हो जाएगा 12 इंटू एक्स, क्या हो जाएगा? 12 इंटू एक्स, यानी 12x, ठीक है। ये एक संतरे का कास्ट प्राइस है। ये कितने, सॉरी, एक संतरे का कास्ट प्राइस 12 रुपये, तो यक्स संतरे का कास्ट प्राइस कितना आ गया? 12x आ गया। बात समझ में आ गई? कोई समस्या यहाँ पर किसी भाई बहन को? ठीक है। तो टोटल कास्ट प्राइस निकाल लो, तो टोटल कास्ट प्राइस कितना हो जाएगा? तो आप क्या करोगे, दोनों को जोड़ोगे, तो टोटल जो कास्ट प्राइस आ जाएगा वह दोनों को आप क्या करोगे, जोड़ दोगे, यानी 12x और प्लस इतना, 12x और प्लस 40x बटे 3, ठीक है। इसको आप थोड़ा सा कैलकुलेट कर लो तो ये हो जाएगा 12 तिहाई 36, 36 और 40 76, यानी 76x बटे 3 हो जाएगा। ये टोटल जो है कास्ट प्राइस आ गया, ठीक है, क्योंकि खरीदा है तो टोटल भाई कुछ संतरे यहाँ खरीदा, कुछ संतरे यहाँ, और संतरों की संख्या दोनों में यक्स है। क्लियर है, कोई समस्या? अच्छा, अब कह रहा है कि वह सभी संतरे, तो कुल संतरे कितने हो गए भाई, कुल संतरा कितना है, कुल संतरा कितना है, तो कुल संतरा जो है पहले यक्स खरीदा था, बाद में फिर उतना ही खरीदा है, उतना ही मात्रा, मतलब फिर यक्स खरीदा है, तो यक्स प्लस एक्स। बात समझ में आ रही है ना कि दो बार खरीदा है, मात्रा दोनों में समान है, तो ये कितना हो जाएगा, 2x हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 2, यानी संतरों की टोटल संख्या कितनी हो गई, 2x हो गई। अब इसको बेचता है तो इसकी जो सेलिंग प्राइस होगी, सेलिंग प्राइस, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दें कि सेलिंग वह करता है 50 रुपए में 3 संतरे, ठीक है। 50 रुपए में कितना करता है जो सेलिंग करता है, यह करता है कि 3 संतरे बेचता है, 3 संतरे बेचता है किस रेट से, 50 रुपए में। किस रेट से बेचता है, 50 रुपए में। तो एक संतरा किस रेट से बेचेगा, तो एक संतरा वह बेचेगा भाई कहोगे आप 50 बटे 3 रुपए में। बात समझ में आ रही है, यानी 3 संतरा 50 रुपए में, तो एक संतरा 50 बटे 3 रुपए में बेचेगा। क्लियर है। तो हमारे पास संतरे कुल कितने हैं, कुल संतरे तो हमारे पास 2x है, क्योंकि यक्स यहाँ खरीदा था, यक्स यहाँ खरीदा था, तो टोटल संतरों की संख्या 2x। तो कुल जो संतरों का टोटल जो सेलिंग प्राइस हो जाएगा, सेलिंग प्राइस कितने संतरों का, 2x संतरों का, तो 2x संतरों का टोटल कितना आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आप कहोगे 50 इंटू 2x बटे 3, यानी 50 इंटू 2x का मतलब 100x बटे 3 हो गया, ठीक है। ये आ गया आपका सेलिंग प्राइस। अब पूछा है क्या आपसे, पूछा है भाई आपसे लाभ प्रतिशत। क्या पूछा है, लाभ प्रतिशत पूछा है, ठीक है, लाभ या हानि प्रतिशत, ठीक है। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा देख लें, देखो भाई यक्स यहाँ भी है, यक्स यहाँ भी है, क्लियर है। अब आपको लाभ हो रहा है कि हानि हो रहा है कैसे आप पता करोगे, तो देखो यक्स यहाँ भी है, यक्स यहाँ भी है, तो इसको हटा दो। 3 बटे यहाँ भी है, 3 बटे यहाँ भी है, इसको भी हटा दो। यहाँ 76 है, यहाँ 100 है, कौन ज़्यादा है, 100 वाला ज़्यादा है, और 100 वाला ज़्यादा है तो इसका मतलब सेलिंग प्राइस ज़्यादा है, कास्ट प्राइस कम है। अब सेलिंग प्राइस ज़्यादा है, कास्ट प्राइस कम है, तो बेशक सी बात है आप क्या कहोगे कि प्रॉफिट होगा। क्या होगा, प्रॉफिट होगा। तो हम क्या निकालेंगे, प्रॉफिट परसेंटेज। और प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा कि ऊपर हम लिखेंगे selling price minus cost price upon cost price into 100, ठीक है, ये फार्मूला होता है।
सेलिंग प्राइस कितना है 100 और सीपी कितना है ये, तो आप यहाँ पर देखो 100 एक्स बटे 3 है या 76 एक्स बटे 3 है, घटा दो, 100 में से 76 घटाओगे तो कितना बचेगा 24, यानी 24 एक्स बटे 3। और अपान में कास्ट प्राइस, कास्ट प्राइस कितना है 76 एक्स बटे 3, 76 एक्स बटे 3 और प्रतिशत निकालने के लिए 100 से गुणा, 3 से 3 क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, 3 से 3 कट गया, यक्स से यक्स कट गया, अब 76 24 तिहाई 72 हो जाएगा, यानी 4 से काट लो इसको, तो ये हो जाएगा 24 इंटू 100 बटे 76। ठीक, आंसर जो है वो 10 निकटतम में बताना है, यानी ये लगभग दशमलव में आएगा। ठीक है, चलो फिलहाल 4 से काट लेते हैं, तो 4 6 24, 4 1 9 4 और यहाँ बचा आपका 3 36, 4 9 36। अब 19 किसी से तो कटेगा नहीं, तो अब ये हो गया 600 बटे 600 बटे कितना हो गया 19, तो 19 त्रिक 57, ठीक है, 3 बचेगा, 30 हो जाएगा, ठीक है, और 19 दूना 38 ज़्यादा हो जाएगा, तो ये मतलब आपका जाएगा 19 इक्यानवे 19। ठीक है, कितना बचेगा तो 11 बचेगा, 11 और 110 हो जाएगा, तो 19 त्रिक 57, 19 चौक 76, ठीक है, 19 पचे 95, 5 बार जाएगा, 19 पचे 95, 95 कितना बचेगा तो 95 और 5 और ये 10 यानी 15 बचेगा, फिर हो जाएगा 150। ठीक है, तो ये लगभग 31.5 है, 31.5 का और कुछ और जाएगा, एक पॉइंट और लेके जाते हैं। ठीक है, तो 150, तो 19 सत्ते 133, 19 अट्ठे 152 ज़्यादा हो जाएगा, 7 बार और जाएगा। ठीक है, तो यानी कितना आ गया 31.57%, यानी लाभ प्रतिशत कितना हुआ 31.57। लेकिन आपका आंसर किस में पूछा, निकटतम में, और निकटतम में पूछा है तो 31.5 यानी 5 जो हो गए, अगर 5 है तो इसका आगे वाला हम डिजिट लेंगे, यानी 32% क्या होगा लाभ होगा, 31 वाला नहीं लिखेंगे, 32% क्या होगा लाभ होगा। ठीक है, 31% लाभ वाला नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कितना है 31.5 है, अब 5 है तो मतलब हम एक डिजिट आगे बढ़ा कर के निकटतम में लिखेंगे। अगर यहाँ 4 होता तब हम इसको 31 ही लिखते हैं। ठीक है, लेकिन अब चूंकि ये 5 हो गया तो 5 वाले कंडीशन में आप जानते हैं कि अगर 5 हो या फिर 5 से ज़्यादा हो दशमलव में तो हम एक अंक बढ़ा करके लिखते हैं। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 32% जो है लाभ प्रतिशत हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है?
ठीक है, तो बड़ा अच्छा सवाल है। ठीक है, तो इसको बिल्कुल मैंने कॉन्सेप्ट के थ्रू ही किया है, जैसे जैसे मैंने कहा वैसे वैसे करते गए। ठीक है, फिर से एक बार देख लें, संतरों की संख्या हम मान लेते हैं, संतरों की संख्या तो हमको मालूम नहीं है तो हम मान लेते हैं यक्स संतरे हमने खरीदा। 3 संतरे का मूल्य पहले कितना था, 40 रुपए, तो एक संतरे का मूल्य हो जाएगा 40/3। तो अगर हम यक्स एक संतरे का मूल्य इतना है तो यक्स संतरे का कुल मूल्य हो जाएगा 40 यक्स बटे 3। ठीक है, फिर कहता है कि 5 संतरे 60 के दर से खरीदता है, एक संतरे का मूल्य हो जाएगा 60/5 यानी 12 रुपये हो जाएगा। तो एक संतरे का मूल्य 12 रुपये है तो यक्स संतरे का मूल्य कितना हो जाएगा 12x, क्योंकि दोबारा उतनी ही मात्रा में वह खरीदता है, यानी जितनी पहली मात्रा में खरीदता था। तो कुल कास्ट प्राइस कितना हो जाएगा, दोनों को हम क्या करेंगे, इन दोनों को हम जोड़ देंगे। जोड़ दिया तो ये हमने टोटल कास्ट प्राइस निकाल लिया। अच्छा, कुल संतरा हमने खरीदा कितना, तो यक्स यहाँ खरीदा था और यक्स यहाँ पे खरीदा था, तो यक्स और यक्स कितना हो गया, 2x हो गया। ठीक है, अब हम सेलिंग प्राइस निकाल लेंगे। तो वो किस दर से बेचता है, 50 रुपए में 3, यानी 3 संतरा वो 50 रुपए में बेचता है, तो एक संतरा कितने में बेचेगा, 50/3 रुपए में बेचेगा। ठीक है, तो मेरे पास संतरे कितने हैं, 2x संतरे हैं, तो 2x का हम क्या कर देंगे, गुणा कर लेंगे, 100x बटे 3 आ जाएगा। अब इसका मान कास्ट प्राइस और ये सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस ज़्यादा है, कास्ट प्राइस कम है, तो इसका मतलब लाभ होगा, और लाभ होगा तो लाभ प्रतिशत का फार्मूला हम लोग जानते हैं और आसानी से इसको कर लेंगे। ठीक है, अगर आप जानते हैं, देखिए कॉन्सेप्ट अगर आप जानते रहेंगे तो लगाने में टाइम नहीं लगता है। ठीक है, ये चीज़ें मैं लिखता हूँ इसलिए आपको समय लगता है। ठीक है, आपको इसमें विद इन ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको 40 से 50 सेकंड में आप कर सकते हो, इसमें बिल्कुल भी कुछ दम नहीं है क्वेश्चन में। चलें अगला प्रश्न देखें, ये भी प्रश्न बहुत अच्छा है, इसको तो आप बिना हल किए ही, बिना पेन उठाए ही कर सकते हो। तो एक बार ट्राई करो सभी लोग, फटाफट करिए, केवल इस सेंस से काम करिए, अपने आप आंसर मिल जाएगा इसका। ठीक है, थोड़ा सा सोचिए, क्वेश्चन को पढ़िए, सोचिए और आंसर करिए। तो फटाफट सभी लोग आंसर करें। ठीक है, सभी लोग फटाफट इसका आंसर करें, सभी लोग आंसर करने की कोशिश करें। चलें आइए देखते हैं, तो क्या समझ में आया आपको। कह रहा है कि एक बुक स्टोर वाला 5000 रुपए में कुछ किताबें खरीदता है। ठीक है, कुछ किताबें खरीदता है और वह 1/2 भाग यानी आधा, 1/2 का मतलब आधा भाग, यानी जितना वह किताब खरीदता है उसमें आधी किताबें जो है 20% की हानि पर बेचता है। ठीक है, अब शेष कितनी बचेंगी, वह भी तो आधी ही किताबें बचेंगी, क्योंकि 1/2 भाग बेच दिया तो 1/2 भाग क्या होगा, शेष ही तो बचेगा, यही शेष भाग है।
तो उसे कितने प्रतिशत लाभ पर बेचे कि न पूरे लेन देन में न तो हानि हो और न ही लाभ हो। तो सीधा सा मतलब है अगर 20% की हानि हो रहा है और उतना ही मात्रा है, उतनी ही किताबें और बेचना है लाभ प्रतिशत पर, न तो हानि हो तो न तो लाभ हो, तो वह 20% क्या करे, 20% लाभ पर बेचे, 20% क्या करे, लाभ पर बेचे। ठीक है, यानी हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, बी वाला आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। ठीक है, लेकिन फिलहाल हमको थोड़ा सा आप कहोगे कि इसको लगाएं कैसे, तो आइए देखते हैं। अच्छा ठीक है, तो इसको हम लोग लगाएं कैसे, तो 5000 रुपए में वह किताब क्या किया, खरीदा। ठीक है, 5000 रुपए में वह कुछ किताबें क्या करता है, खरीदता है। अब उसमें से आधी किताबें 20% की हानि पर बेचता है। तो आधी किताबें का मतलब भाई 5000 में कुल खरीदा है तो आधी किताब का मूल्य कितना हो जाएगा, आप कहोगे 2500 रुपये होगा, यही तो होगा, 2500 रुपये होगा आधी किताब का मूल्य। अब यह क्या करता है कि 20% की हानि पर बेचता है, तो 20% की हानि पर अगर बेचेगा तो कितने में बेचेगा, तो आप कहोगे कि 80/100, यही तो होगा, 80/100, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, 25 अट्ठे 200, यानी 2000 में वह किताब को बेच दिया। यानी 2500 की किताब को वह कितने में बेच दिया, 2000 में बेच दिया, जिससे उसको 20% का क्या हो गया, हानि हो गया। ठीक है, अच्छा, अब 2500 की किताब, 2500 की जो किताब थी, आधी किताब मतलब 2500 की किताब। अच्छा, फिर किताब और कितनी जो शेष बची है, तो शेष आप कहोगे वह भी किताब जो है उसका भी मूल्य कितना है, 2500 रुपये ही है। ठीक है, लेकिन अब हम कितने प्रतिशत लाभ पर बेचें कि पूरे लेन देन में हमको न तो लाभ हो और न ही हानि हो, क्योंकि हमने खरीदा कितने में है, 5000 में, तो हम बेचें भी कितने में, 5000 में ही बेचें। तो इसका मतलब 2000 में तो हमने यहाँ पर बेच दिया है, बचा कितना, 3000 रुपये बचा है कि नहीं। मतलब हमको बेचना कितने में है, इस 2500 वाली किताब को हमको कितने में बेचना है, 3000 रुपये में बेचना है। यानी सेलिंग प्राइस हमको मालूम है 3000 रुपये में हमको क्या करना है, सेल करना है। और कास्ट प्राइस कितनी है, तो कास्ट प्राइस आपकी 2500 रुपये। ये बात समझ में आ गई कि नहीं, फिर से समझिएगा। 2500 वाली जो किताब थी उसने हमको 20% लाभ पर, हमने 20% हानि पर बेचा, कितने में बेचा, 2000 रुपये में बेच दिया। ठीक है, अच्छा, हमने कुल किताब कितने में खरीदा था, 5000 में खरीदा था। अच्छा, कह रहा है कि पूरे लेन देन में न तो हानि हो तो न तो लाभ हो, यानी हम 5000 में खरीदे हैं तो 5000 में बेचेंगे ही, यही तो मतलब हुआ, न तो लाभ होगा और न ही हानि होगा। लेकिन हमने 2500 यानी आधी किताब, आधी किताब मतलब 2500 की किताब जो है हमने 2000 में बेच दिया।
ठीक है, हम 2000 रुपये पा गए। ठीक है, 2000 रुपये पा गए। अच्छा, अब जो बाकी शेष बची 2500 किताब है, 2500 किताब को हम 2000 में बेच दिया, शेष कितनी किताब बची, 2500 की किताब बची। अब इस 2500 किताब को हम कितने में बेचेंगे कि हमको 5000 मिल जाए, तो 2000 मिल चुका है और कितना बाकी है, 3000 बाकी है। मतलब हम उसको कितने में बेचेंगे, 3000 में। तो सीधी सी बात है, हम कुछ प्रॉफिट पे बेचेंगे, है ना, कुछ प्रॉफिट पे बेचेंगे। तो प्रॉफिट परसेंटेज फार्मूला तो आप जानते हो क्या भाई, selling price minus cost price upon cost price और इंटू 100। सेलिंग प्राइस मालूम है 3000 और कास्ट प्राइस 2500, तो अंतर कितना है इन दोनों का, क्योंकि ऊपर माइनस करना है मतलब अंतर लिखना है, तो ये हो जाएगा आपका 500 बटे कास्ट प्राइस यानी 2500 और इंटू 100। तो 500 से 2500 काटोगे तो ये आ जाएगा कितना, 5। ठीक है, और 5 से इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा, यानी 20% वह प्रॉफिट पर बेचेगा। किस पे बेचेगा, 20% प्रॉफिट पर। तो 20% प्रॉफिट पर अगर बेचेगा तो उसको 3000 रुपये मिल जाएगा, और 3 और 2 कितने हो गए, 5000 रुपये मिल गए। 5000 रुपये में खरीदा भी था, 5000 रुपये में बेचा भी, तो ना तो उसको लाभ हुआ और ना ही हानि हुआ। क्लियर है यहाँ पर किसी भाई बहन को कोई समस्या इसमें? ठीक है, चले अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए, इसको बिना हल किए भी आप कर सकते थे, क्योंकि दोनों किताबों का जो है आधा आधा है, इसलिए दोनों सेम आ गया। अगर आधा और ना होता, 1/3 होता, 1/4 भाग होता, 1/5 भाग होता, तब इसका आंसर आपको लगाना पड़ता, लेकिन तब भी सरल था, कॉन्सेप्ट यही था। ठीक है, चले, रोहित ने 54,000 रुपये में एक स्कूटी खरीदी। रोहित ने भैया स्कूटी नहीं खरीदना चाहिए था, इनको बाइक खरीदना चाहिए था, स्कूटी तो लड़कियां खरीदती हैं। चलिए, रोहित ने 54,000 रुपये में एक स्कूटी खरीदी, ठीक है, और उसने इसे 8% नुकसान पर बेचा। चलो भाई, तो रोहित ने कितने में खरीदा, 54,000 रुपये में एक स्कूटी खरीदी, तो उसकी कास्ट प्राइस कितनी है, 54,000 रुपये। ठीक है, कास्ट प्राइस कितनी है, 54,000 रुपये। अच्छा, अब इसको 8% के नुकसान पर क्या करता है, सेल करता है, तो सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी इसकी, तो इसकी सेलिंग प्राइस हो जाएगी 54,000 की, 54,000 की सेलिंग प्राइस हो जाएगी भाई 54,000। ठीक है, 54,000। अब 8% क्या करता है, हानि पर बेचता, तो 8% हानि का मतलब हो गया 92/100। कास्ट प्राइस का हम कितना निकालेंगे, 92/100। इतना तो आप सब सीख चुके हो, ये बताना नहीं पड़े दोबारा, है ना। तो 92 से इसमें मल्टीप्लाई कर लोगे तो ये आ जाएगा 0 यहाँ पे 54 का 92 में मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो जाएगा 2 चौक 8 और 2 पंचे 10, 9 चौक 36, 9 पचे 45 और 3 48, तो ये हो जाएगा आपका 8 6 9 4, ठीक है। यानी कितना आ गया 49,680 रुपये। तो 49,680 रुपये में उसकी क्या हो गई, सेलिंग प्राइस हो गई। तो सेलिंग प्राइस हमको यहाँ पे पता चल गया, ठीक है। फिर क्या करता है, अब जब वो बेच देता है तो इतना रुपए वह पा गया। अब इतना पाया तो उस धन से उसने फिर से एक स्कूटी खरीदी, गधा है ये, फिर से उसने एक स्कूटी खरीदी और उसको 10% लाभ पर बेचा। 10% क्या किया, लाभ। अब इतना जो पैसा पाया है इसी पैसे से उसने फिर क्या किया, एक स्कूटी खरीद लिया, ठीक है, इसी पैसे से। अब इसी पैसे से फिर स्कूटी खरीदा तो मतलब जो दोबारा खरीदा है तो ये फिर से कास्ट प्राइस बन जाएगा, है ना, क्योंकि इतना पैसा पाया, बेचने पर इतना पैसा पाया, फिर इसी पैसे से फिर क्या कर रहा है, स्कूटी खरीद रहा है, तो मतलब ये कास्ट प्राइस हो गया, ठीक है, क्लियर है। यानी दूसरी वस्तु के लिए जब दूसरी बार स्कूटी खरीदता है तो इसका कास्ट प्राइस ये हो गया, ठीक है। अच्छा, फिर उसको 10% के लाभ पर बेचता है, 10% लाभ इसका हम निकाल लेते हैं। तो अब दोबारा जो सेलिंग प्राइस होगा, ठीक है, दो का मतलब मैंने दोबारा लिख दिया, ठीक है, और ये दोबारा वाला क्या है आपका, ये दोबारा वाला कास्ट प्राइस है जब दूसरी स्कूटी वह खरीदता है, ठीक है। तो दोबारा वाले का जो सेलिंग प्राइस होगा अब इस पर निकाला जाएगा, यानी 49,680, 10% लाभ का मतलब 110 बटे कितना 100, 2 0 से 2 0 कैंसिल हो गया, 11 का मल्टीप्लाई कर लो तो 11 8 88, 11 छक्का 66 और 8 74 और 11 9 99, 99 और ये हो जाएगा 106, यानी 10, 11 चौक 44 और 10 10 54, ठीक है। इतना जो है उसको सेल किया इतने में, ठीक है। तो अब कह रहा है कि उसका कुल लाभ या हानि प्रतिशत कितना है, तो कुल लाभ या हानि प्रतिशत कितना है। अच्छा, शुरू में स्टार्टिंग में उसने कुल लाभ प्रतिशत हानि पूछ रहा है, तो स्टार्टिंग में कितने में खरीदा था, 54,000 में, फिर इतने में हानि पर बेचा, फिर इसी पैसे से फिर खरीदा और फिर फाइनली में कितने में बेचा, 54,668 में, ठीक है। पहले कितना पैसा लगाया था, 54,000 लगाया था, तो अब बाद में सबसे लास्ट में कितना पैसा उसने पाया, तो 54,648 रुपये पाया, ठीक है। तो अब ये बताओ कि 54,000 में ख़रीदा था और फिर 54,648 में बेच रहा है, तो लाभ ही तो हुआ, तो लाभ कितने का हुआ? तो भाई आप क्या करोगे कि सेलिंग प्राइस यानी जो दूसरा वाला सेलिंग प्राइस है और पहला वाला जो कास्ट प्राइस है जो पहली बार खरीदा था, ठीक है, दोनों को घटा देंगे तो 54,648 में से 54,000 घटाएंगे तो कितना बचेगा, केवल 648 रुपये। तो 648 इस पूरी प्रक्रिया में उसको 648 रुपये का क्या हुआ, लाभ हुआ। 648 रुपये का क्या हुआ, लाभ हुआ। बात आप मेरी समझ पाए हो, फिर से समझ लीजिए। पहली बार जब स्कूटी खरीदा 54,000 का खरीदा, सेल कर दिया, ठीक है, 8% हानि पर सेल किया। 8% हानि का मतलब 100 माइनस 8, और 100 माइनस 8 का मतलब कितना होता है, 92/100। ठीक है, ये सब चीज़ें आपको बतानी ना पड़ी, ये सब चीज़ें हम लोग सीख चुके हैं। ठीक है, तो 49,680 रुपये, ठीक है, ये 49,680 रुपये वो पा गया। अब इतना पा गया, फिर से स्कूटी खरीदता है, फिर से खरीदता है और इसी से खरीदता है और खरीद करके फिर बेचता है। तो इसका मतलब इस पर जब खरीदता है तो यही हमारा दूसरा वाला कास्ट प्राइस हो जाएगा, यानी दूसरी वो स्कूटी के लिए कास्ट प्राइस बन जाएगा और इसका सेलिंग प्राइस जो बनेगा वह 10% लाभ पर बनेगा। तो इसका हम 10% निकाल लेंगे। 10% का मतलब होता है 110, लाभ मतलब 100 में हम 10 क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो 110/100, यानी 54,648 रुपये में वह स्कूटी को क्या कर दिया, सेल कर दिया। अब इस पूरी प्रक्रिया में अगर देखा जाए, इस पूरी प्रक्रिया में उसने सबसे पहले कितना लगाया था, 54,000 लगाया था, फिर उसने इतने में बेचा यानी उसको घाटा हुआ, ठीक है, फिर उसी से फिर दोबारा स्कूटी खरीदा और इतने में बेचा, ठीक है। तो पहले लगाया था 54,000, बाद में कुल कितना उसको मिला, कुल मिला है 54,648, क्योंकि ये तो लग चुका, अब ये तो पैसा है नहीं, इसी पैसे से इसको इतना मिला है जो बेचा है दूसरा स्कूटी, तो 54,648 रुपये में उसको बेचा है। तो कुल कितना प्रॉफिट हुआ, तो हम क्या करेंगे, ये जो सेलिंग किया है और जो पहले वाली कॉस्ट प्राइस है उसको घटा देंगे, तो 648 रुपये का इस पूरे प्रोसेस में उसको क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ है। ठीक है, बात आपको मेरी समझ में आ गई, कोई भाई बहन को कोई समस्या इसमें? चलिए अब इस सेशन का सबसे लास्ट क्वेश्चन चलते हैं। अच्छा क्वेश्चन यहाँ पर मैंने लिए हैं और यह क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को भी आप करने की कोशिश करिए। इस तरह के प्रश्न आपको UPSC में ज़रूर जो है कहीं ना कहीं देखने को मिलते हैं। तो चलिए इस प्रश्न को आप ट्राई करिए। कह रहा है कि एक फल विक्रेता 40 दर्जन केले 250 रुपए में खरीदे, उनमें से 30 केले सड़े निकले, जिसे बेचा नहीं जा सका। भाई सड़ा केला थोड़ी कोई खरीदेगा। शेष केलों को प्रति दर्जन किस दर से बेचे कि 20% का लाभ हो। ठीक है, कितने प्रतिशत का लाभ हो, 20% का लाभ हो। ठीक है, तो चलिए फटाफट बताइए इसका आंसर, किस रुपए कितने में वह बेचे कि 20% का क्या हो, प्रॉफिट हो।
ठीक है, तो 20% का लाभ प्राप्त करने के लिए हम उसको किस दर से बेचें, किस दर से बेचें, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस आपको निकालना है। क्या निकालना है? सेलिंग प्राइस प्रति दर्जन। प्रति दर्जन का मतलब कि 12 केले, ठीक है। एक दर्जन में आप जानते हो कि 12 केले होते हैं, तो 12 केलों के दर्जन के हिसाब से आपको यहाँ पर उसकी सेलिंग प्राइस निकालनी है। चलिए फटाफट इसको एक बार ट्राई करिए अपने से और सभी लोग इसका आंसर करने की कोशिश करें, ठीक है। चलिए फटाफट ट्राई करिए सभी लोग, तो फटाफट इस क्वेश्चन को ट्राई करें। चलें आइए देखते हैं। एक फल विक्रेता 40 दर्जन केले खरीदे, ठीक है। कितने दर्जन? 40 दर्जन, ठीक है। तो 40 दर्जन खरीदे, 40 दर्जन में कितना होता है? तो आप कहोगे 40 इंटू 12, एक दर्जन में 12, तो 12 चौक 48, यानी कितना हो गया? 480 केले हो गए। 480 केले में से 30 जो केले हैं वो सड़े निकले, 30 केले सड़े निकले। अब 30 केले अगर सड़े निकले हैं तो उसको तो हम बेचेंगे नहीं, तो बचेगा कितना? तो शेष हमारे पास कुल कितने बचे? तो 480 में से 30 घटा देंगे तो 450 केले सही। अब इन्हीं को क्या किया जाएगा? बेचा जाएगा। इन्हीं को क्या किया जाएगा? बेचा जाएगा। अच्छा, अब वो केले कितने रुपए में खरीदा है? तो 250 रुपए में खरीदा है, ठीक है, 250 रुपए में खरीदा है। हमको 20% के लाभ पर क्या करना है? बेचना है, सेल करना है, ठीक है। तो जो सेलिंग प्राइस होगी वो कास्ट प्राइस पर ही तो निकाली जाती है, ठीक है, कास्ट प्राइस। और 20% लाभ पर बेचना है तो 120 बटे कितना हो जाएगा? 100 हो जाएगा। अच्छा, कास्ट प्राइस कितना है? तो कास्ट प्राइस सही केले का, ठीक है, सही केले का, ठीक है, क्योंकि ये केला तो बिकेगा नहीं। अब 450 केले हैं, खरीदे कितने में है भाई? खरीदा तो मैंने 250 में ही है, तो 250 यानी एक केले का अगर हम मूल्य पूछें कि भाई 450 केले खरीदे हैं, ठीक है, 450 जिसमें 3 सड़े निकल जाए उसको फेंक दीजिए, तो 450 जो सही केले बचे हैं, 450 जो सही केले बचे हैं, दाम तो उतना ही लगा है, 30 भले वो सड़ के निकल गए वो तो अलग बात है, ठीक है। तो खरीदा तो मैंने कितने में है? 250 रुपये में, तो एक केले का दाम कितना हो जाएगा? 250 बटे 450। बात आप मेरी समझ पा रहे हो, ठीक है। ये 450 केले कितने का है? 250 रुपये में, यानी हमने 450 केले खरीदे 250 रुपये में, तो एक केला कितने में खरीदेंगे? तो हम 450 से क्या करेंगे? भाग दे देंगे, और 20% लाभ कमाना है तो 120 बटे 100, ठीक है, तो 1 0 से 1 0 ये कट गया, 1 0 से 1 0 ये कट गया, 5 से काट दो तो ये हो जाएगा आपका 5 25 25 और 5 9 45, 3 से काट दो तो ये हो जाएगा 3 3 9 और 3 4 12। ठीक है, ये हो गया आपका 5 चौक 20, 5 चौक 20 और ये हो गया 10 3 30, यानी ये हो गया कट गया। यानी जो सेलिंग प्राइस है एक केले का, एक केले का, ये एक ही केले का है क्योंकि एक केले का हमने सेलिंग प्राइस निकाला है, एक केले का जो सेलिंग प्राइस आ गया वह आ गया 2/3 रुपये। कितना आ गया? 2/3 रुपये। हमको कितने केले का सेलिंग प्राइस निकालना है? प्रति दर्जन, प्रति दर्जन मतलब 12 केले का, तो 12 केले का सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा? 12 केले का सेलिंग प्राइस हो जाएगा, तो 12 से हम क्या करें, एक केले का 2/3 रुपये, तो 12 केले का, तो आप 2/3 का क्या करोगे, 12 से गुणा, तो 3 चौक कितना हो जाएगा 12, यानी वह 8 रुपये प्रति दर्जन के हिसाब से क्या करेगा, केले को बेचेगा। फिर से ध्यानपूर्वक फिर से समझ लें, 40 दर्जन केला खरीदा मतलब 480 केला खरीदा, एक दर्जन में 12 केले होते हैं तो 412 चौक 48, 480 केले खरीदे जिसमें से 30 सड़े निकल गए तो इसको फेंक दो, 450 ही बचे। अब ये 450 केले खरीदे हैं तो कास्ट प्राइस तो उतना ही लगा है 250 रुपये ही, तो एक केले का दाम कितना हो जाएगा, तो 250 बटे 450। अब हमको 20% लाभ पर बेचना है तो आप जानते हो कि सेलिंग प्राइस इक्वल टू होता है CP into 120 हो जाएगा। 20% लाभ का मतलब 100 प्लस 20 बटे 100, इतना तो आप सभी लोग जानते हो। ठीक है, तो एक केले का सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, 250 बटे 450 इंटू 120 इंटू 100, ये हमने निकाल लिया 2/3 रुपये आ गया। ये 2/3 रुपये एक केले का सेलिंग प्राइस आ गया। लेकिन एक केले का नहीं पूछा, वो प्रति दर्जन के हिसाब से पूछा, प्रति दर्जन का मतलब 12 केले का, 12 केले के हिसाब से, तो 12 केले का मूल्य हो जाएगा 8 रुपये। इस तरह से हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, हमारा आंसर बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो I hope कि ये बात आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी, यहाँ पर किसी भाई बहन को कोई समस्या। ठीक है, तो ये बहुत अच्छे प्रश्न थे। इसी तरह से मैं आपको UPSC लेवल के इसी तरह के प्रश्न जो है लेके आऊँगा, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न। ठीक है, जब हम लोग प्रैक्टिस सेशन करेंगे, ठीक है, 2 प्रैक्टिस सेशन रहेगा। ठीक है, एक तो UPSC मॉडल पर जितने भी प्रश्न आए हुए होंगे पहले हम उनको देखेंगे, ठीक है, और जब ये हम बट्टा कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद, ठीक है। चले, तो इनको आप जो है स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है, इस प्रश्न को अच्छे से देख लीजिए। ठीक है, अच्छा यह भी ध्यान में रखें, और आने वाले समय में मार्च में आपका यूपी पीसीएस का जो है एग्जाम होने वाला है, और उसके लिए जल्द ही सभी हम लोग जितने भी हम लोग यहाँ पर उपस्थित जितने भी लोग हैं पढ़ाने वाले टीचर्स हैं, उन सभी टीचर्स को आप जो है फॉलो करते रहिए, क्योंकि आपका UPSC का हम लोग जो है कोर्स ला रहे हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट है, कोई चार्ज नहीं है, ठीक है। बस आपको बस ध्यान में रखना है, जो लोग भी UPSC 2024 का फॉर्म भर चुके हैं या जो नहीं अगर भरे हैं तो फॉर्म की प्रक्रिया अभी चल रही है, आप फॉर्म जल्द से जल्द फिलअप कर लें, ठीक है। जो भाई बहन नहीं अगर भरे हैं तो सबसे पहले OTR आप भर दीजिए। अगर आपने OTR नहीं किया है तो पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन आप करवा लीजिएगा कि बिना OTR के आपका फॉर्म जो है फिल नहीं होगा। तो पहले OTR भरें, OTR भरने के बाद जो है फॉर्म को जो है 2024 PCS का फॉर्म आप जल्द से जल्द जो है फिल कर लें, ठीक है, जिनको 2024 का एग्ज़ाम देना है, ठीक है। और हम लोग पूरी मेहनत के साथ आपके साथ लगे रहेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आप बेफिक्र रहिए। तब तक आप स्वस्थ रहिए, सावधान रहिए। जय हिंद।